तो सबसे पहले आप लोगों के सामने एक वार्म अप क्विज क्विज को देखेंगे। इसके बाद में शानदार तरीके से डिटेल आप लोगों के सामने क्वेश्चन आने वाले हैं, जो कि आप लोग अटेम्प्ट कर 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 चलने हैं और साथ में आंसर भी देना है। तो बिल्कुल ऐसे जैसे एग्जाम में आप लोग परफॉर्म करते हैं। तो आइए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले आप लोगों के सामने आठ क्वेश्चन, इनका आंसर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, ये जी ट्वेंटी मीटिंग के बारे में बात करते हैं। जी ट्वेंटी का जो एक इंटरनेशनल फोरम है, वहां पर गवर्नमेंट्स और जो सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स हैं वो सारे मिलते हुए आप लोगों को नजर आते हैं। तो इसमें यह बोला जा रहा है कि 19 कंट्री तो सबको समझ में आती है, यहाँ पर एक ग्रुप भी है, यहाँ पर उस ग्रुप का नाम आप लोगों को बताना है कि वो ग्रुप कौन सा है, ठीक है, वो भी जी ट्वेंटी का पार्ट है। कहने के लिए जी ट्वेंटी अगर इस ग्रुप को भी यहाँ पर काउंट कर लेते तो फिर जी ट्वेंटी से ज्यादा कंट्री यहाँ पर हो जाएंगी। नेक्स्ट बात की जा रही है नेक्स्ट क्वेश्चन में, कुरिल एक आर्किपेलागो है यहाँ पर, ये लगभग छप्पन आइलैंड आप लोगों को देखने को मिलेंगे अट्ठारह सौ किलोमीटर में फैले हुए। ये बात की जा रही है हकेकाइदो से लेके कामचाटका, तो ये कौन सी कंट्री का है, इसके बीच में ही आप लोगों को सारे आइलैंड देखने को मिलते हैं, हकेकाइडो और यहाँ पर है कामचाटका, तो इसके बीच में है। नेक्स्ट बात की जा रही है international space international space station के बारे में। यहाँ पर अभी बीन्स उगाने की बात की जा रही है, तो इससे क्या होगा कि अगर यहाँ पर इस तरीके से हम लोग सब्जियां उगाने लगे वहीं पर ही, तो आसानी से आने वाले टाइम में फ्यूचर में काफी सारा फायदा देखने को मिल जाएगा जो भी यहाँ पर इस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर जो साइंटिस्ट रहते हैं उनके लिए। तो ये कब तक यहाँ पर बात की जा रही है इसके बारे में। तंबाकू के यूज की वजह से ये बोला जा रहा है कि आने वाले टाइम पर कितने लोगों की डेथ होगी एनुअली 2030 तक। तो तंबाकू जो है वो काफी खतरनाक प्रोडक्ट होता है, जो भी यूज करते हैं एक तरीके से इनडायरेक्ट वे में वो अपने आप को अपने आप ही मार रहे हैं, ये मानना है यहाँ पर बहुत सारी रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का। तो इससे जितना ज्यादा दूर रहा जाए, हमारी जो बॉडी है बेसिकली उसके फंक्शन के लिए बनी भी नहीं है, ऐसी चीजें हम लोगों ने करनी स्टार्ट कर दी हैं। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर यह बताना है आप लोगों को कि किस तरीके से जो लीडर हैं वो हमारी कंट्री में कई सारे उन्होंने कई सारे उन्होंने अभियान चलाए। तो इसमें जो वुमेन है उसके लिए यहाँ पर उन्होंने बात की स्वच्छ भारत के बारे में। तो स्वच्छ भारत में जो वुमेन की लीडरशिप है उसको ध्यान रखने के लिए एक कम, एक कैंपेन लॉन्च किया गया यहाँ पर, इसका नाम आप लोगों को बताना है, नेशनल इवेंट था यहाँ पर, ये ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। वर्ल्ड का लार्जेस्ट कंटेनर मेस्क, इसके बारे में आप लोग फोटो भी यहाँ पर देख सकते हैं, ये आप लोगों के सामने, ठीक है। तो इसकी बात यहाँ पर की जा रही है। ये ये था यहाँ पर, ये 16 ऐसे कंटेनर यहाँ पर रिवर गंगा जो कि नेशनल वाटरवेज वन से लेके यहाँ पर नेशनल वाटरवेज वन में वाराणसी से लेकर कहाँ पर ये आप लोगों को जाते हुए नजर आए, ठीक है। तो ये हमारी कंट्री में इस तरीके से वो नेशनल वाटरवेज को यूज कर रहे हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर देखने को मिली। नेक्स्ट बात की जा रही है फर्स्ट 15 चिनूक, ये हैवी, ये है यहाँ पर हैवी लेफ्ट हेलीकॉप्टर जो ऑर्डर दिए गए थे इंडियन एयरफोर्स के द्वारा। तो हमने किस कंट्री के साथ में तीन बिलियन तीन बिलियन यहाँ पर डॉलर की डील साइन की थी सितंबर 2015 में और अभी रिसेंटली इनकी डिलीवरी की जा रही है। तो ये कौन सी कंट्री के साथ में हम लोगों ने ये डील साइन की थी। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर मुकुर्थी नेशनल पार्क के बारे में, ये लोकेटेड है तमिलनाडु के अंदर। तो आप लोग को ये बताना है कि ये जो नेशनल पार्क है पहले किस नाम से पुकारा जाता था इसके अलावा। तो ये है क्वेश्चन आप लोगों के सामने। अभी आप लोगों को आंसर बताऊंगा, मैच करना, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर लिखना, भले ही जीरो क्यों ना आए, अगर इसका जीरो आ रहा है तो इसका मतलब आठ के आठ क्वेश्चन आप लोगों ने नया सीखा है आज। तो इसलिए हमेशा पॉजिटिव और ऑप्टिमिस्टिक माइंड आप लोगों को रखना है। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने ये इसके आंसर, सबसे पहला क्वेश्चन है जी ट्वेंटी में जो मीटिंग, जी ट्वेंटी में जो मीटिंग होती है उसके बारे में। ये सबसे पहले तो अब की बार की जो मीटिंग हुई ओसाका जापान के अंदर ये मीटिंग देखने को मिली, काफी इंपॉर्टेंट, काफी न्यूज में थी, याद रखना। जी ट्वेंटी में उन्नीस कंट्री है और एक यूनियन ग्रुप यूरोपियन यूनियन आप लोगों को देखने को मिलेगा। यूरोपियन यूनियन में अलग से अट्ठाईस कंट्री आप लोगों को यहाँ पर नजर आती है, ठीक है। नेक्स्ट बात की जा रही है जो कुरिल आर्किपेलागो है यहाँ पर, ये जापान के होक्काइदो से लेकर रशिया के कामचाटका के बीच में लगभग छप्पन आइलैंड का ये एक ग्रुप है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, अठारह सौ किलोमीटर में फैला हुआ है। इसके अलावा बात की जा रही है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में, तो जो बीन्स ग्रो करने की बात की जा रही है दो हज़ार इक्कीस तक ये उगाने की बात की जा रही है। अगर ऐसा हो पाता है तो आगे आने वाले टाइम में और भी सब्जी उगाई जाएंगी और हरी सब्जियां यहाँ पर खाने के लिए आसानी से मिल जाएंगी जो भी एस्ट्रोनॉट यहाँ पर ये जाते हैं। तंबाकू के यूज से बोला गया आठ मिलियन, आठ मिलियन का मतलब होता है अस्सी लाख, अस्सी लाख लोगों की डेथ होगी एनुअली दो हज़ार तीस तक। अगर जिस हरकतों से आज के डेट में तंबाकू यूज किया जा रहा है उसी हरकतों के चलते बिल्कुल इसी पैटर्न में यूज करते रहे तो। नेक्स्ट बात की जा रही है स्वच्छता शक्ति दो हज़ार उन्नीस, ये नेशनल इवेंट था जिसमें यहाँ पर फोकस दिया जाता था वुमेन की लीडरशिप पर, जिनके द्वारा स्वच्छ भारत अभियान में अपना रोल प्ले किया गया है, खासकर रूरल वुमेन यानी कि गांव में जो महिलाएं उनके द्वारा। तो एक तरीके से रिकॉग्नाइज अगर कर लिया जाता है तो काफी अच्छा है। देखिए अगर कोई बच्चा अच्छा काम करे ना, आप लोग बोलते हैं वाह यार कितना अच्छा काम कर रहे हो, उसके अंदर मोटिवेशन आ जाता है, उसको लगता है कि अब और काम अच्छा करना है। तो ये भी एक तरीका है लोगों को मोटिवेट करने का, अपने साथ काम कराते रहने का, उनके साथ काम करते रहने का। तो एक तरीके से लीडर बनना है आप लोगों को, ना कि बॉस बनना है, ठीक है। तो ये यहाँ पर ऐसे ऐसे इवेंट इसीलिए कराए जाते हैं। वर्ल्ड लार्जेस्ट कंटेनर में के बारे में बात की जा रही है यहाँ पर, तो ये अभी recently national water national waterways, ये कहां से है, वाराणसी से लेकर कोलकाता तक, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो ये अभी जो चिनुक है, जो चिनुक हैवी लेफ्ट हेलीकॉप्टर यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिले, तो ये यूएसए से खरीदे गए थे जिनको अभी डिलीवर किया गया। नेक्स्ट बात की जा रही है मुकुर्थी नेशनल पार्क के बारे में, तो ये नीलगिरी थार, ये आप लोग याद रखिएगा, पहले इसका नेशनल पार्क का नाम ये था। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं। तो कैसा रहा आप लोगों का क्विज, नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग अपना स्कोर जरूर लिखिएगा और बिल्कुल शानदार तरीके से एंजॉय करना है चीजों को, कितना चीजें हम लोगों ने सीखी ये देखना है बस, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों का ये नहीं है कि आप लोग यहाँ पर नंबर बांटे जा रहे हैं या आप लोगों का सिलेक्शन हो रहा है यहाँ पर इस तरीके से।
आप लोगों को बस अपने ऊपर फोकस रख के चीजों को आगे लेके चलना है। अब क्वेश्चन करके देखते हैं यहाँ पर एक एक यहाँ पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, ये कॉटन कल्टीवेशन के बारे में बात की जा रही है, यानी कि जो कपास की खेती होती है उसके बारे में बात की जा रही है। तीन स्टेटमेंट है आप लोगों के सामने यहाँ पर, करेक्ट स्टेटमेंट आप लोगों को बतानी है। सबसे पहले बोला गया कि जो कॉटन कल्टीवेशन है ये वार्म और मोस्ट जो एक तरीके का क्लाइमेट रहता है, यानी कि थोड़ा सा आप लोग बोल सकते हैं नम क्लाइमेट जो रहता है, जहां पर थोड़ा बारिश देखने को मिलती है नॉर्मल सी, तो वहां पर ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। लगभग 60 से लेके 100 सेंटीमीटर तक रेनफॉल इसेंशियल है कल्टीवेशन के लिए कॉटन के लिए। ये है दूसरी स्टेटमेंट। तीसरी में बोला गया कि ओनली ग्रो की जाती है ये एलुवियल सोइल में, ठीक है। तो ये तीन स्टेटमेंट है, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये आप लोगों को बताना है। ओनली वन बोला गया ए में, बी में बोला गया only one and two, C में बोला गया टू एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए, उसके बाद में आंसर देखेगा। तो जो सही आंसर है इसका ये है बी। बी है यहाँ पर, क्योंकि जो तीसरा है यहाँ पर ये एलुवियल सोइल, ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। बेसिकली जो गंगा वाला रीजन है, गंगा वाला रीजन बेसिकली यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। एलुवियल सोइल के लिए काफी फेमस रीजन ये माना जाता है। पर लेकिन यहाँ पर जो उगाई जाती है, अगर बात करें कपास के बारे में, तो आप लोगों ने रिगुर सोइल या फिर ब्लैक सोइल बोलते हैं उसको, वो भी आप लोगों ने सुना होगा। डेक्कन प्लेटू में बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलती है। जो बेसिक ये टेम्परेचर यहाँ पर रहता है ये 21 से लेकर 27 तक आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। और मॉडरेट रेनफॉल जो है यहाँ पर ये आप लोगों के सामने बता ही दिया कितना है। इसी के साथ में आप लोगों से ये पूछा जा सकता है हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा जो लीडिंग प्रोड्यूसर हैं कॉटन के वो कौन से हैं, तो गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और कर्नाटका ये हैं। और बल्कि अगर पंजाब और हरियाणा की बात करते हैं, ये हमारी कंट्री में वो राज्य हैं जो कि खासकर देसी वेराइटी यहाँ पर उगाते हैं, ठीक है ना। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। तो ये बेसिक आप लोगों से इसके बारे में इंफॉर्मेशन पूछी जा सकती है। आगे चलता हूं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आप लोगों के सामने यहाँ पर बात की जा रही है ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में और पर्टिकुलर एरिया के बारे में कि कहां पर ये पाई जाती है। तो आप लोगों को राइट ऑप्शन यहाँ पर मैच करना है। सबसे पहले ऑप्शन में यहाँ पर बोला जा रहा है क्वी ट्राइब यहाँ पर कहां पर पाई जाती है, उड़ीसा में। दूसरा बोला है सेंटिनलीज, ये पाई जाती है अरुणाचल प्रदेश में। तीसरा बोला है कुकी, ये पाई जाती है मणिपुर में। चौथा बोला है लापचा, ये पाई जाती है मेघालय में। तो सही ऑप्शन कौन सा है ये आप लोगों को बताना है। ए में बोला गया है वन एंड थ्री, बी में बोला गया है टू एंड फोर, सी में बोला गया है one two and three, D में बोला गया है नन ऑफ the above. तो अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए, फिर मैं आप लोगों को सही आंसर बताता हूं। सही आंसर है इसका ए। ए में है यानी कि वन एंड थ्री सही है, यानी कि ये सही है। कुकी ट्राइब पाई जाती है मणिपुर में और यहाँ पर ये वाली ट्राइब आप लोगों को देखने को मिलेगी कुई उड़ीसा में। ये तो हम लोगों ने अभी डिस्कस भी किया था द हिंदू न्यूज़पेपर में। बाकी ये सेंटिनलीज जो ट्राइब है, एक बार आप लोग यहाँ पर इसको देख सकते हैं। ये पिक्चर आप लोगों को याद आ रही होगी, काफी न्यूज में थी, ठीक है। ये अमेरिकन नेशनल था जो यहाँ पर अभी ट्राइबल कम्युनिटी के द्वारा यहाँ पर मारा गया था, जो कि बे ऑफ बंगाल में ये रीजन था जहां पर ये गए और वहां पर ट्राइबल कम्युनिटी के द्वारा इनके ऊपर अटैक किया गया, तो इसलिए ये काफी यहाँ पर न्यूज में था, ठीक है। इनको ये लगता है ट्राइबल कम्युनिटी को कोई हमारे यहाँ पर आ रहा है, हमारा सामान छीनेगा, एक तरीके से हमारे साथ में सही से नहीं रहेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ये काफी न्यूज में आ गया था ये पर्टिकुलर एरिया, जो कि आप लोगों को ये जो हमारी कंट्री का अंडमान एंड निकोबार वाला एरिया है वहां पर ये बे ऑफ बंगाल में एक आइलैंड है। और बाकी अगर बात की जाए यहाँ पर ये लापचा के बारे में, ये आप लोगों को सिक्किम के अंदर देखने को मिलेगा। तो ये आंसर यहाँ पर ये दोनों गलत हो गया, बाकी ये दोनों सही है। आगे चलता हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहे हैं यहाँ पर नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल। देखिए एक तरीके से तो आप लोगों को पता है कि पेट्रोल और डीजल निकाले जाते हैं, वो जो प्रोसीजर होता है कि काफी लंबे समय तक यहाँ पर जमीन के नीचे जब भी जब भी बहुत सारी वनस्पति चीजें या फिर कुछ ऐसी चीजें दब गई थी जिससे यहाँ पर वो कन्वर्ट हो गई फ्यूल में, वो फ्यूल बन जाता है। एक होता है बायोफ्यूल, जो कि जो बायो कंटेंट होता है उससे बनाया जाता है, जैविक ईंधन जिसको आप लोग बोलते हैं। तो इसके लिए हमारी कंट्री में एक पॉलिसी आई जिसको नेशनल पॉलिसी बोला गया। इसी के बारे में स्टेटमेंट है, बोला गया कि जो पॉलिसी है यहाँ पर ये स्कोप था कि रॉ मटेरियल जो है इथेनॉल प्रोड्यूस किए जा रहे थे अलाउ करने के लिए शुगर कैन जैसे कि जूस, शुगर बीट्स, ये स्वीट स्वीट सोगम और स्टार्च वगैरह जो कंटेंट रखते थे लाइक कॉर्न, तो इनसे बायोफ्यूल यहाँ पर बनाए जा रहे थे। ठीक है, ये है पहली स्टेटमेंट। दूसरी स्टेटमेंट में बोला गया कि कौन सी कौन सी कैटेगरी के बायोफ्यूल हैं। फर्स्ट में जो इसको बोला गया कि जो बायोफ्यूल है वो बेसिक बायोफ्यूल बोला गया फर्स्ट जनरेशन, जिसको बायोएथेनॉल और बायोडीजल और एडवांस बायोफ्यूल सेकंड जनरेशन बोला गया है। इसमें म्युनिसिपल सॉलिड वेस्ट यहाँ पर यूज किया जा रहा था, तो ये यहाँ पर कहने लगे ताकि यहाँ पर जो फ्यूल है बाहर से खरीद के लेके आता है ना उसको यहाँ पर कम किया जा सके, तो ये सेकंड जनरेशन बोला गया। यहाँ पर ये जनरेशन यहाँ पर गलत है, जो फर्स्ट जनरेशन था वहां पर ये तो बेसिक जो खाने वाली चीज थी यहाँ पर वो यूज की जा रही थी, पर लेकिन जब यहाँ पर सेकंड जनरेशन की बात कर रहे थे यहाँ पर ये एग्रीकल्चर वेस्ट यहाँ पर यूज करने लगे, क्योंकि अगर फूड क्रॉप्स यहाँ पर यूज करते रहते तो खाने के लिए वैसे हम लोग सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी को कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं, तो इसलिए वहां पर बोला गया कि फूड क्रॉप की जगह हम लोग को जो सॉलिड वेस्ट है, खासकर सॉलिड वेस्ट बोलो या फिर आप लोग एग्रीकल्चर वेस्ट बोलो यहाँ पर इसको, ठीक है, सॉलिड वेस्ट नहीं एग्रीकल्चर वेस्ट, ठीक है, सॉलिड वेस्ट तो म्युनिसिपैलिटी वाला हो गया, ये थर्ड जनरेशन के लिए है। तो सेकंड जनरेशन में थर्ड जनरेशन का नाम यहाँ पर दे दिया बेसिकली, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, जैसे खेतों में जो खेतों में से जैसे आप लोग बोले गेहूं काटने के बाद में जो भूसा बच जाता है या फिर इस तरीके से जिसको पुआल को जलाया जाता है खेतों में, तो उससे कैसे बायोफ्यूल जनरेट किया जाता है, वो सेकंड जनरेशन था यहाँ पर, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो गई, फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। और आज की डेट में आप लोगों को पता है कि ऑल ओवर वर्ल्ड से हम लोग आज के डेट में अपना कच्चा तेल क्रूड ऑयल खरीदते हैं, तो इसकी वजह से उनके ऊपर डिपेंडेंसी हमारी कम हो जाए, ये भी एक पर्पज है। और अगर यहाँ पर हम शानदार तरीके से इसको यूज करने लगे तो हमारे किसानों की इनकम काफी अच्छी हो जाएगी, तो इसलिए फोकस किया जाता है। रिसेंटली काफी न्यूज में रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप के बारे में, तो इसके बारे में आप लोगों को याद रखना है कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट अभी यहाँ पर प्रपोज किया गया, तो किस किस के बीच में ये प्रपोज किया गया है। सबसे पहले बात की जा रही है ए में आसियान मेंबर के अंदर, बी में बोला जा रहा है आसियान प्लस सात के अंदर, सी में बोला जा रहा है आसियान प्लस यहाँ पर एपीईसी, ठीक है, डी में बोला जा रहा है आसियान प्लस सिक्स। तो कौन सा यहाँ पर सही स्टेटमेंट है ये आप लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए, तो इसके बारे में यहाँ पर एक बार समझ लेते हैं। तो सही स्टेटमेंट अपनी बताइए, फिर आप लोग आंसर देखिएगा। सही आंसर है यहाँ पर डी बेसिकली, जानते हैं सही आंसर क्यों है। आसियान को बोलते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आसियान की फुल फॉर्म भी आप लोग याद रख सकते हैं। यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से देखिए कई बार ना आप लोग आप फुल फॉर्म याद रखेंगे तो कई सारे क्वेश्चन आप लोग के वैसे ही सोल्व हो जाएंगे। Association of South association of South East Nation ASEAN बोला जाता है। 8 अगस्त 1967 में बैंकॉक में इसका डिक्लेरेशन किया गया था, जिसके बेस पर इसको बनाया गया था। बैंकॉक बैंकॉक डिक्लेरेशन से बनाया गया था। टोटल 10 कंट्री यहाँ पर Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippine, Singapore, Thailand और वियतनाम। रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव जो इकोनॉमिक पार्टनरशिप है, इसका बेसिक पर्पज ये है कि आसपास वाले एरिया में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यहाँ पर हो जाए। पर लेकिन हो क्यों नहीं रहा है? हो इसलिए नहीं रहा है क्योंकि इंडिया जो चाहते हैं यहाँ पर वो सर्विसेज को इसका पास पार्ट, पार्ट बनाया जाए, पर लेकिन बाकी कंट्री गुड्स को इसका पार्ट बनाना चाहते हैं। यानी कि हमारी कंट्री में लाकर सामान तो बेचेंगे, पर लेकिन अगर हम लोग कि हमारी कंट्री के जो लोग हैं वो भी यहाँ पर जो स्किल्ड लेबर फोर्स है वो बाहर जा सके, डॉक्टर, इंजीनियर या फिर किसी दूसरे फील्ड में, तो उसको पार्ट नहीं बनाया जा रहा है यहाँ पर। तो इसीलिए इंडिया यहाँ पर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को साइन नहीं कर रहा है और इसकी वजह से अटका हुआ पड़ रहा है। आसियान हो गया, छह कंट्री कौन सी है? छह कंट्री के बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा, Australia, China, India, Japan, South Korea और न्यूजीलैंड। तो ये छह कंट्री यहाँ पर मिलकर टोटल ये एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को साइन करना चाहते हैं, तो इसलिए ये काफी न्यूज में रहता है, तो इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। आगे बढ़ता हूं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने बात कर रहे हैं, यहाँ पर तीन, यहाँ पर तीन आप लोगों के सामने पॉइंट दे रखे हैं। इनमें से बोला जा रहा है कि कौन सा यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है जो थर्मल पावर प्लांट में प्रोड्यूस होता है, यानी कि कौन सा यहाँ पर जब आप लोग थर्मल पावर प्लांट के थ्रू आप इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं तो कौन सा प्रोड्यूस होता है। 2011 में यूपीएससी में क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है। स्टेटमेंट में आप लोगों को बताना है ओनली वन, ओनली टू और three, only one and three, only one two and three. तो क्या है यहाँ पर, ये, ये है यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। फिर यहाँ पर बोला गया यहाँ पर oxide of nitrogen, oxide of sulphur. Carbon dioxide होता है CO2, या अगर बात की जाए ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन के बारे में तो ये होता है NOx, ठीक है। तो जो भी यहाँ पर आएगा, इसी के साथ में बात की जा रही है ऑक्साइड, यहाँ पर बात की जा रही है सल्फर के बारे में तो ये होगा SO2, ठीक है। तो ये यहाँ पर सारे के सारे प्रोड्यूस होते हैं जब आप लोग power plant, thermal power plant का यूज करते हैं। बेसिकली कोयले का यूज किया जाता है और इसीलिए बार बार बोला जाता है कि कोयले का यूज कम करना है, क्योंकि कोयले की वजह से इन्वायरमेंट को भी काफी नुकसान पहुंचता है। तो आंसर यहाँ पर डी हो गया, सारे ही यहाँ पर ये निकलते हुए नजर आते हैं और इसी की वजह से काफी प्रॉब्लम देखने को मिलती है इन्वायरमेंट में, जिसकी वजह से हमारा जो आसपास वाला एरिया है जहां पर बेसिकली कोई थर्मल पावर प्लांट रहता है वहां पर भी काफी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता हुआ इसका पाया जाता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, डी हो गया इसका ऑप्शन से ही। आगे बढ़ते हैं। नॉर्मली कई बार आप लोगों ने एक स्टेटमेंट सुनी होगी कि जो सैटेलाइट है उसे जियो स्टेशनरी स्टेटस में छोड़ा गया है। तो यहाँ पर इसके बारे में आप लोग क्या यहाँ पर सही है कि क्या इसका मतलब है जो ये बोला जाता है। तो जियो स्टेशनरी आप लोग बोल सकते हैं कि एक ऐसी पोजीशन पर कि आप लोग उसको देखें तो एक तरीके से वो वहां पर रुका हुआ नजर आए, ठीक है, यानी कि अगर आप हमारी पृथ्वी घूम रही है तो वो भी घूमता हुआ नजर आए। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। तो इसके बारे में स्टेटमेंट है 2011 में यूपीएससी पूछा जा चुका है। बोला जा रहा है कि ऑर्बिट है जियो सिंक्रोनस है। जियो सिंक्रोनस का मतलब है कि जैसे जैसे हमारी पृथ्वी घूम रही है, मान लीजिए आप लोग यहाँ पर पृथ्वी पर है तो ये भी उसी स्पीड में घूमता रहता है ताकि आप लोगों को ये चलता हुआ नजर न आए, ठीक है। तो आप लोगों को हमेशा ही दिखता रहेगा। अगर यहाँ पर रुका रहता तो आप लोग आगे बढ़ जाते हैं, यहाँ पर ये सैटेलाइट वहां पर रह जाता। तो ये जियो सिंक्रोनस वे में यहाँ पर काम करता है, सर्कुलर ऑर्बिट में घूमता है जैसे हमारी पृथ्वी घूमती है, ठीक है। नेक्स्ट जो यहाँ पर बात की जा रही है, ये बात की जा रही है कि ये जो है बेसिकली ये लाई करता है जो इक्वेटर के प्लेन में, यानी कि लाई करता है प्लेन ऑफ the equator में। जिस तरीके से यानी कि अगर आप लोग एक इक्वेटर देखेंगे, जैसे इक्वेटर का आप लोगों को जो पर्टिकुलर एरिया देखने को मिलेगा, मान लीजिए ये होगी पृथ्वी, ठीक है, तो ये प्लेन आप लोग देखते हैं, अगर इसको काटेंगे इस तरीके से तो एक प्लेन निकल कर आएगा, तो उसी के प्लेन में आप लोगों को देखने को मिलता है, इक्वेटर के प्लेन में लाई करता है। तीसरा बोला गया है कि इसका जो एल्टीट्यूड यानी कि ऊंचाई होती है लगभग 22,000 किलोमीटर के करीब बोली गई है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये आप लोगों को बतानी है। ए में बोला गया 1 2 एंड 3, सी में बी में बोला गया 1 3 एंड 4, सी में बोला गया 2 एंड 4, डी में बोला गया 1 2 3 एंड 4। तो सही आंसर आप लोगों को बताना है। तो सही आंसर जो आप लोग यहाँ पर देखेंगे ये सही आंसर है इसका ए, यानी कि 1 2 एंड 3। रीजन क्या है यहाँ पर जो डी में है यहाँ पर ये दिया गया है 22,000 किलोमीटर के करीब, यहाँ पर ये 22 नहीं है, ये लगभग आप लोगों को 35,786 किलोमीटर के करीब देखने को मिलता है। इसका मतलब हो गया सीधा सीधा कई बार इसको 36,000 किलोमीटर भी बोल देते हैं। तो 36,000 किलोमीटर की जो रेंज है यहाँ पर ये जियो जियो स्टेशनरी ये वाला जो एरिया आप लोगों को देखने को मिलता है, तो इसके बारे में याद रखते हैं। या फिर बाईस ये जो रखा है यहाँ पर बाईस छत्तीस, ये आप लोगों को यहाँ पर माइल देखने को मिलेगा, किलोमीटर नहीं माइल। तो यहाँ पर भी कंफ्यूजन में आप लोगों को डालने की कोशिश की जा सकती है, तो इसको मैं आप लोगों को कंफ्यूजन में नहीं आना है। तो आंसर ए हो गया। आगे चलते हैं। ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं, ये भी यूपीएससी में पूछा जा चुका है। बोला जा रहा है कि कौन सा इनमें से उदाहरण नहीं है यहाँ पर इन सीटू मेथड कंजर्वेशन का। मतलब क्या होता है इसका मतलब, इसका बेसिकली ये होता है, देखिए जैसे आज की डेट में अगर मान लीजिए कोई पर्टिकुलर एरिया है फॉरेस्ट का, फॉरेस्ट में हम लोग क्या करें उसको प्रोटेक्टेड एरिया बना दे कि हाँ भैया यहाँ पर कोई नहीं जाएगा, तो एक तरीके से उसी में लोग वहां पर रह रही हैं, जीव जंतु वहां पर, पेड़ पौधे या जो भी है, तो उन्हीं को वहां पर कंजर्व किया जा रहा है एक तरीके से, तो ये इन सीटू हो गया। पर लेकिन अगर यहाँ से बंदर को पकड़ो, शेर को पकड़ो या किसी दूसरे जानवर को पकड़ो, वहां से निकाल के लेके आओ और फिर उसको अलग रखो, यहाँ पर अलग रखने के बाद में उसको प्रोटेक्ट करो, तो ये हो गया एक्स सीटू, यानी कि उसके एरिया से निकाल के उसको बाहर लाया जा रहा है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कौन सा इन सीटू का उदाहरण है, ये आप लोगों को बताना है। बोला जा रहा है biosphere reserve, botanical garden, next यहाँ पर नेशनल पार्क, यहाँ पर बोला जा रहा है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो कौन सा यहाँ पर इन सीटू है? इन सीटू मतलब वही पर्टिकुलर एरिया है यहाँ पर, ये आप लोगों को बताना है। तो जो सही आंसर है यहाँ पर यह है बोटनिकल गार्डन। आप लोगों ने जू बोलते हैं या फिर बोटनिकल गार्डन बोलिए, उसमें क्या होता है, जानवर जो होते हैं वो अलग अलग एरिया से लाकर वहां पर रखे जाते हैं, यानी कि फॉरेस्ट वाला एरिया नहीं होता है बेसिकली, वो अलग से एक प्रोटेक्टेड एरिया बनाते हैं। चलो दिल्ली में जू बनाते हैं यार, चलो वहां पर जू बनाते हैं, तो ऐसी एक्टिविटी देखने को मिलती है। तो ये है यहाँ पर बेसिकली अगर जिस एरिया में रहते हैं, यानी कि आप लोगों को वो उदाहरण देकर तो आप लोग बोल सकते हैं, आप लोग अपने घर में रहते हैं तो आप लोग इन सीटू में रहते हैं, जैसे आप लोग पढ़ने के लिए काम करने के लिए बाहर जाते हैं और फिर वहां पर रहना स्टार्ट कर देते हैं, एक्स सीटू में आप लोग रहना स्टार्ट कर देते हैं वहां पर, ठीक है। तो इसके बारे में याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात कर रहे हैं वोट ऑन अकाउंट और यहाँ पर इंटरिम बजट के बारे में। हालांकि ये क्वेश्चन बता चुका हूं, फिर भी एक बार सुन लीजिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। अभी रिसेंटली भी आप लोगों को पता है बजट प्रस्तुत किया गया है, तो ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। वोट ऑन अकाउंट के बारे में बात करें और इंटरिम बजट के बारे में बात करें, और ये पूछा भी जा चुका है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंस है इसकी, याद रखिएगा। वोट ऑन अकाउंट जो है यहाँ पर ये बेसिकली आप लोगों को रेगुलर जो गवर्नमेंट रहती है वो आप लोगों को यहाँ पर देती है, जबकि इंटरिम बजट यहाँ पर निकल कर आता है वो आती है केयर टेकर गवर्नमेंट लेकर। जैसे हमारी कंट्री में इलेक्शन हो रहे थे 2014 में या फिर अभी 2019 में जो इलेक्शन हुए, तो यहाँ पर क्या करती है गवर्नमेंट, एक इंटरिम बजट लेकर आती है कि जब तक हमारी गवर्नमेंट है तब तक जो खर्चा है वो निकलता रहे। एक तरह से केयर टेकर गवर्नमेंट का खर्चा यहाँ पर निकाला जाता है। वोट ऑन अकाउंट जो है यहाँ पर ये डील करती है एक्सपेंडिचर के लिए, जो कि गवर्नमेंट बजट में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इंटरिम बजट जो है यहाँ पर इसमें दोनों चीजें देखने को मिलेगी, एक्सपेंडिचर भी और रिसिप्ट्स भी, ठीक है। तो इस ये आप लोगों को यहाँ पर इसमें ये डिफरेंस नजर आएगा। बेसिकली यहाँ पर वोट ऑन अकाउंट का मतलब मोटे मोटे तौर पर बोल सकते हैं जब तक बजट प्रस्तुत किया जाता है जो यहाँ पर डिपार्टमेंट है उनका खर्चा हम लोग निकाल लेते हैं। यहाँ पर ये पूरा बजट ही रहता है एक छोटा सा कि हाँ तब तक का हम लोग बजट करेंगे, फिर नेक्स्ट गवर्नमेंट चुनकर आएगी तो वो अपने हिसाब से अपना काम करना स्टार्ट कर देगी। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन है आप लोगों के सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आप बात कर रहे हैं लॉन्गेस्ट इलेक्ट्रीफाइड टनल के बारे में। ये रिसेंटली यहाँ पर अभी आप लोगों को देखने को मिला, कमीशन किया गया। तो किसके द्वारा कमीशन किया गया? साउथ सेंट्रल रेलवे के द्वारा, नॉर्थ रेलवे के द्वारा, नॉर्दर्न रेलवे के द्वारा, सेंट्रल रेलवे के द्वारा या फिर वेस्टर्न रेलवे के द्वारा। तो किसके द्वारा यहाँ पर यह भी कमीशन किया गया, ये आप लोगों को बताना है। तो सही आंसर यहाँ पर देख लेते हैं। सही आंसर यहाँ पर इसका ए, ये है सदर्न सेंट्रल रेलवे के द्वारा। चेरलोपल्ली और रपरू के बीच में आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि नेल्लूर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश में है। लगभग ये लगभग 6 किलोमीटर आप लोग बोल सकते हैं, मोटे मोटे तौर पर 7 किलोमीटर भी लिखा हुआ आ जाए तो सही है, ठीक है। तो ये देखने को मिलेगा सदर्न सेंट्रल रेलवे के द्वारा, ठीक है। तो याद रखिएगा आंसर इसका ए हो गया। आगे चलते हैं। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन और बताइए आप लोग, आज के डेट में हमारी कंट्री में टोटल कितने जोन हो चुके हैं अगर बात करें रेलवे के, तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकता है। तो बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में अपना होमवर्क के तौर पर। क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, बात करें जीएसटी काउंसिल के बारे में। जीएसटी काउंसिल कई बार न्यूज में आप लोगों को नजर आती है, तो इसके बारे में क्वेश्चन देख लेते हैं। करेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है। जीएसटी काउंसिल जो यहाँ पर एक बॉडी है जो कि टैक्स कितना यहाँ पर है वो डिसाइड किया जाता है। बेसिकली ये जो छोड़ा जाता है यहाँ पर सेंटर के द्वारा, स्टेट या फिर लोकल बॉडीज के द्वारा, तो ये सारा जीएसटी में यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है। तो जीएसटी काउंसिल के द्वारा जो यहाँ पर गुड्स और सर्विस टैक्स है वो सबज्यूम भी किया गया, ये याद रखिएगा। यूनियन जो फाइनेंस मिनिस्टर है उसके द्वारा चेयर की जाती है मीटिंग। नेक्स्ट यहाँ पर बोला गया है ये जो है स्टेब्लिश की गई थी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा। तो ये क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, तो सही क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को बताना है। ए में बोला गया यहाँ पर ओनली टू, बी में बोला गया है वन एंड टू, सी में बोला गया one two and three, D में बोला गया टू एंड थ्री। तो सही आंसर क्या है इसका? सही आंसर है इसका बेसिकली सी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी कि सारी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। ये हमारी कंट्री में वन डबल टू यानी कि एक सौ बाईसवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल लाया गया था, जो कि आगे चल के एक सौ एकवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट बना था 2016 में, जब यहाँ पर संविधान में चेंज कर कर जीएसटी को हमारी कंट्री में इंप्लीमेंट किया गया था। तो इसी तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके लाया गया था कि ताकि आगे चल के कोई छेड़खानी न करे और ढंग से इसको इंप्लीमेंट किया जा सके। एक आजादी के बाद में बहुत बड़ा टैक्स रिफॉर्म आप लोग इसको बोल सकते हैं। इनडायरेक्ट टैक्स जो भी आप लोग पे करते हैं मैक्सिमम वो इसमें सबस्यूम करने की कोशिश की गई, यानी कि मिलाने की कोशिश की गई। फाइनेंस मिनिस्टर यहाँ पर इसको चेयर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आरबीआई के गवर्नर भी आप लोगों को बोला जा सकता है कंफ्यूज करने के लिए, तो कंफ्यूज आप लोगों को नहीं होना है। तो ये एक सौ एक यहाँ पर ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था, ठीक है, ये हो गया यहाँ पर सी। बाकी यहाँ पर कई बार सोचा जाता है कि अच्छा खासा कलेक्शन हो पर लेकिन कलेक्शन हो नहीं पाता, उसकी वजह से भी ये न्यूज में रहता है। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहे हैं नेशनल कैपिटल रीजन के बारे में। तो यहाँ पर ये कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके यहाँ पर लाया गया, डिजाइन किया गया नेशनल कैपिटल टेरिटरी के तौर पर, ठीक है। तो ये कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है, sixty three constitution amendment, sixty ninth, seventy fourth या फिर सेवेंटी सिक्स। तो ये आप लोगों को कई बार बताया जा चुका है, ये तो याद भी रख लीजिएगा, 69 है, ठीक है। तो 69 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करके यहाँ पर ये डिजाइन किया गया, एज ए डेजिग्नेशन दिया गया नेशनल कैपिटल टेरिटरी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन में यहाँ पर बात की जा रही है ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बारे में, आईसीजे के बारे में। तो यहाँ पर कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है, करेक्ट है ये आप लोगों को बताना है। पहला बोला जा रहा है कि यहाँ पर ये प्रिंसिपल जो है यहाँ पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये जुडिशियल बॉडी है यूएन की। दूसरा बोला गया टोटल यहाँ पर कंपोज किया जाता है पंद्रह जजेस को, जो कि नौ साल के लिए यहाँ पर रहते हैं, और यूएन जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा यहाँ पर ये टर्म आप लोगों को इनकी देखने को मिलती है, इलेक्ट किए जाते हैं। जजेस हैं वो यहाँ पर री इलेक्ट करने के लिए एलिजिबल नहीं है। तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है ये बताना है। ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया ओनली थ्री, सी में बोला गया वन टू एंड थ्री, D में बोला गया वन एंड टू। तो कौन सा आंसर सही है? आंसर जो सही है यहाँ पर इसका यह है डी, क्योंकि ये गलत हो गया। री इलेक्शन के लिए हमारी कंट्री के दलबीर भंडारी, अभी उनका री इलेक्शन देखने को मिला है, और न्यूज में इसलिए भी है क्योंकि कुलभूषण जाधव जी का यहाँ पर केस चल रहा है, जो कि हमारी कंट्री के नेवल ऑफिसर हैं, और पाकिस्तान में इनको अभी गिरफ्तार किया गया और उनको फांसी की सजा सुना दी गई, तो इसलिए भी काफी न्यूज में था, इसके बारे में आइडिया रखेगा। तो काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। ये जो है बेसिकली हेग में, नीदरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है और 1946 में इसको बनाया गया था, ठीक है। तो बेसिक यही रहता है कि इंटरनेशनल लेवल पर जो भी केसेस होते हैं ये यहाँ पर देखने को मिलते हैं, और इंडिया पार्ट है इसीलिए यहाँ पर इसको, इसीलिए यहाँ पर ये पिक्चर में आता है। तो दलबीर भंडारी हमारी कंट्री के जज हैं जिनको रिसेंटली री इलेक्ट किया गया था।